Hello friends, welcome back to my channel design with me. और आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक indo western dress जो कि मैं इंस्पायर होकर बना रही हूँ आचू ब्रांड से। और अगर आपको भी ऐसी ड्रेस बनानी है तो मेरी वीडियो को एंड तक जरूर देखें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और देरी न करते हुए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं।
ड्रेस बनाने के लिए मैंने ये 3 मीटर प्रिंटेड cotton का fabric लिया है और 2.5 मीटर वाइट लाइनिंग का fabric लिया है। बॉडीज बनाने के लिए मैंने fabric की विड्थ ली है 20.5 इंच और डबल फोल्ड में है। और इसकी लेंथ ली है मैंने 15 इंच जो कि शोल्डर टू वेस्ट तक है। और इसके बाद हम इसे 4 फोल्ड में रखेंगे इस तरीके से और शोल्डर मार्क करेंगे। तो शोल्डर के लिए मैं हाफ ऑफ शोल्डर 6 इंच पे निशान लगा रही हूँ और आर्म होल भी मैं 6 इंच ले रही हूँ जो कि होता है हाफ ऑफ शोल्डर हमारा, और 6 इंच पे निशान लगा देंगे। इसके बाद हम इस पॉइंट को स्ट्रेट कर देंगे। उसके बाद नीचे से भी हम इसे स्ट्रेट कर देंगे इस तरीके से। और आर्म होल को हमने राउंड शेप दे देनी है इस तरीके से। और अब हमने आर्म होल को हाफ करेंगे और आधा इंच अंदर के साइड निशान लगाएंगे और फ्रंट आर्म होल के लिए कर्व शेप दे देंगे। अब हमने नेक की विड्थ के लिए निशान लगाएंगे। तो नेक की विड्थ मैं 2.5 इंच ले रही हूँ और 2.5 इंच पे हम निशान लगा देंगे। और शोल्डर स्लोप के लिए मैं हाफ इंच पे निशान लगा रही हूँ और नेक से ज्वाइन कर देंगे। और फ्रंट नेक की जो लेंथ ले रही हूँ वो ले रही हूँ मैं 7 इंच इस तरीके से। और उसके बाद हमने इसे हल्का सा कर्व शेप देते हुए वी नेक बनानी है। और उसके बाद हम चेस्ट मार्क करेंगे। तो जितने भी हमारी टोटल चेस्ट होती है उसको डिवाइड करेंगे 4 से और हाफ इंच ईच के लिए ऐड करेंगे तो 9 इंच पे निशान लगा देंगे। उसके बाद हमने फ्रंट नेक से नीचे 2 इंच पे निशान लगाना है और नीचे के साइड हमने 3 इंच पे निशान लगाना है और ऊपर भी 3 इंच पे निशान लगाना है। और लेंथ हमने लेनी 4 इंच। उसके बाद नीचे हमने बाहर के साइड पे 1.5 इंच पे निशान लगाना है सीम अलाउंस के लिए। और तीनों पॉइंट्स को हमने इस तरीके से मिला देना है। और सीम अलाउंस के लिए हमने 1.5 इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से। और इसके बाद हम इसकी कटिंग कर देंगे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए। सो ये हमारे फ्रंट बॉडीज़ की कटिंग हो गई है। उसके बाद सेम ऐसे ही हमने बैक बॉडीज़ की कटिंग करनी है। तो शोल्डर हमने 6 इंच लेना है और आर्म होल हमने 6 इंच लेना है।
उसके बाद हम इसे स्ट्रेट कर देंगे और नीचे से भी स्ट्रेट कर देंगे और बैक आर्म होल के राउंड शेप दे देनी है इस तरीके से। और नेक विड्थ हम लेनी है 2.5 इंच और बैक नेक की डेप्थ लेनी है हमने 3 इंच और इसे हम कर्व शेप दे देंगे इस तरीके से। शोल्डर स्लोप के लिए हमने हाफ इंच पे निशान लगाना है और इसे नेक से ज्वाइन कर देंगे। और चेस्ट के लिए हमें 9 इंच पे निशान लगाना है जितनी हमने फ्रंट में ली थी। और वेस्ट के लिए हमने जितनी भी हमारी टोटल वेस्ट होती है उसको डिवाइड करेंगे 4 से, हाफ इंच ईच के लिए ऐड करेंगे और 8 इंच पे हमने निशान लगा देना है। और सीम अलाउंस के लिए हमने 1.5 इंच पे निशान लगाना है और चेस्ट और वेस्ट दोनों को मिला देंगे इस तरीके से। और अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इसके बाद स्कर्ट की विड्थ ली है मैंने 44 इंच जो कि डबल फोल्ड में है, तो टोटल होती है 88 इंच। और इसकी लेंथ ली है मैंने 24 इंच, तो इस तरीके से हमने 24 इंच पे निशान लगाना है और एक स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे। और इसके बाद हमने इस पर इस तरीके से फ्रंट बॉडीज़ को रखना है बेस से मिलाते हुए और बीचों बीच एक निशान लगा देंगे इस तरीके से। और गैदर्स के लिए हमने 4 इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से। और उसके बाद हमने इसे वेस्ट से मिला देना है और वेस्ट पे हमने 1.5 इंच का मार्जिन लेना है सिलाई के लिए और हल्का से कर्व शेप दे देंगे। और यहाँ पे हमने प्लीट्स बनानी है। इसके बाद हमने कटिंग कर लेनी है। सो बैक स्कर्ट की विड्थ मैंने 44 इंच ली है और लेंथ हमने ली है 24 इंच। और इस तरीके से मार्क करके हाफ इंच का मार्जिन लेके हम इसे कट कर लेंगे। सो स्लीव की विड्थ ली है मैंने 11 इंच और स्लीव की लेंथ भी हम लेंगे 11 इंच और इस तरीके से निशान लगा देंगे और स्ट्रेट कर देंगे। उसके बाद मैं स्लीव की कैप हाइट ले रही हूँ 3.5 इंच और इस तरीके से 3.5 इंच पे निशान लगा देंगे। और गैदर्स के लिए मैं 4 इंच पे निशान लगाऊंगी इस तरीके से। और उसके बाद नीचे जो हमने मार्क किया था उसको स्ट्रेट कर देंगे और नीचे भी हमने 4 इंच पे निशान लगाना है। उसके बाद 4 के बाद हमने 5 इंच पे निशान लगाना है। उसके बाद हमने इस तरीके से कर्व शेप दे देनी है और फ्रंट आर्म होल के लिए आधा इंच पे अंदर के साइड कर्व शेप दे देनी है। उसके बाद सीम अलाउंस के लिए 1.5 इंच पे निशान लगाएंगे और नीचे भी 1.5 इंच पे निशान लगाएंगे। और इसके बाद हम स्लीव की कटिंग कर देंगे और फ्रंट आर्म होल की भी कटिंग कर देंगे। उसके बाद जो फैब्रिक हमारा बचा था उस पर हमने इस तरीके से फ्रंट और बैक दोनों को ट्रेस करके कट कर लेना है।
उसका स्कर्ट की लाइनिंग की विड्थ ली है मैंने 15 इंच और लाइनिंग की लेंथ ली है मैंने 24 इंच और इस तरीके से हमने इस पर निशान लगा देना है और स्ट्रेट कर देंगे। उसके बाद हमने जो फ्रंट बॉडीज कट करा था उसको इस तरीके से प्लेस करेंगे साइड सीम से मिलाते हुए और निशान लगा देंगे। और जो ये बाहर के साइड पोर्शन बचा हुआ है यहाँ पे हमने प्लीट्स बनानी है इस तरीके से। इसके बाद हम इसकी कटिंग कर देंगे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए। सेम हमने बैक स्कर्ट की लाइनिंग के लिए सेम फैब्रिक लेना है और 24 इंच हमने लेंथ लेनी है और आधा इंच का मार्जिन लेके कटिंग कर देंगे। सो अब हमने नीचे लाइनिंग पे फ्रिल ऐड करनी है, तो फ्रिल की लेंथ लिए मैंने 13 इंच और इसकी विड्थ लिए 120 इंच, यानी कि जितना भी हमारा घेरा होगा उससे डबल हमने लेनी है फ्रिल की लेंथ। उसके बाद हमने बॉडिस के ऊपर फ्रंट में आधा इंच पे एक निशान लगाना है और इसे कट कर देंगे इस तरीके से, क्योंकि हमने यहाँ पे गैदर्स बनाने हैं इसलिए। इसके बाद हमने फ्रंट के दोनों पोर्शन को मिला के रखना है इस तरीके से और पिन से सिक्योर कर देंगे नेक को और नेक पे हमने आधा इंच पे सिलाई लगा लेनी है। और अब हमने इस पर कट के निशान लगाने हैं इस तरीके से और इसे अब हम सीधा कर लेंगे और ऊपर एक टॉप स्टिच दे देंगे। सो देखिए फ्रंट नेक फिनिश हो गई है। सेम ऐसे ही हमने बैक के दोनों बॉडीज़ को एक साथ मिला के रखना है और नेक को पिन से सिक्योर कर लेंगे और नेक पे भी हमने आधा इंच पे सिलाई लगा लेनी है और इसे सीधा करके हमने टॉप स्टिच दे देनी है इस पर। सो देखिए हमने बैक नेक भी फिनिश कर ली है। अब हमने बैक और फ्रंट दोनों बॉडीज़ को मिला के रखना है और शोल्डर को हम पिन कर लेंगे। उसके बाद हमने आधा इंच पे शोल्डर पे सिलाई लगानी है। सो ये देखिए हमने शोल्डर अटैच कर लिए है और अब हमने फ्रंट बॉडीज़ में यहाँ पे एक सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद हमने थोड़े थोड़े गैदर्स बनाने हैं हाफ इंच के दोनों साइड पे इक्वल मार्जिन पे। इसके बाद हमने स्लीव को फिनिश करना है, तो नीचे से हमने हाफ इंच फोल्ड करना है स्लीव को और ऊपर हमने इस तरीके से प्लीट्स बना लेनी है और स्टिच कर लेंगे।
सो ये देखिए हमने स्लीव को नीचे से फिनिश कर लिया है और प्लीट्स बना ली है। उसके बाद हमने हमारे एल्बो के ऊपर से मेजर करना है, तो हमारा आता है 11 इंच। तो हमने 11 इंच की इलास्टिक कट करनी है इस तरीके से। और हमें दो इलास्टिक चाहिए क्योंकि हमारी दो स्लीव्स हैं। और सेफ्टी पिन की हेल्प से हमने इस स्लीव के अंदर इंसर्ट करना है इलास्टिक को इस तरीके से। और दोनों कॉर्नर पे हमने इसे पिन से सिक्योर कर लेना है। और कॉर्नर पे हमने आधा इंच पे दोनों साइड पे सिलाई लगा लेनी है इलास्टिक पे। सो ये देखिए मैंने दोनों स्लीव को फिनिश कर लिया है और इलास्टिक हमने अटैच कर दी है। इसके बाद हमने बॉडीज़ के साथ में स्लीव को अटैच करना है, तो हमने इस तरीके से स्लीव को पिन कर लेना है बॉडीज़ के साथ में। सो हमने फ्रंट पोर्शन को फ्रंट के साइड साथ में करना है और बैक पोर्शन को हमने बैक के साइड में करना है और आधा इंच पे हमने सिलाई लगा लेनी है दोनों स्लीव्स में। सो देखिए हमने स्लीव को अटैच कर लिया बॉडीज़ के साथ में। अब हमने घेरे पे इस तरीके से प्लीट्स बनानी है और नीचे के साइड हमने एक लूज एंड पे सिलाई दे देनी है। सो देखिए हमने प्लीट्स बना ली है और अब हम इसमें गैदर्स बनाएंगे। तो गैदर्स जो हम बनाएंगे वो इक्वल टू हमारे बॉडीज़ के बनाएंगे। सो गैदर्स हमने इक्वली स्प्रेड करने हैं दोनों साइड पे और ये बिल्कुल इक्वल होना चाहिए हमारे फ्रंट बॉडीज़ के। सो देखिए हमारे गैदर्स बन गए हैं दोनों साइड पे और सेम ऐसे ही हमने बैक में भी गैदर्स बना लिए। सो अब हमने बैक घेरे को अटैच करना है फ्रंट घेरे के साथ में। सो दोनों साइड सीम को मिला के रखेंगे इस तरीके से और पिन से सिक्योर कर लेंगे और सिलाई लगा लेंगे इस पर दोनों साइड पे। सो ये देखिए हमने स्टिच कर लिया घेरे को और अब हमने बॉडीज़ को स्टिच करना है। सो हमने दोनों को फेस करके रखना है सीधी साइड पे और उल्टी साइड पे हमने पिन से सिक्योर कर लेना है बॉडीज़ को और 1.5 इंच के मार्जिन पे हमने सिलाई लगा लेनी है।
सो देखिए हमने बॉडीज़ को स्टिच कर लिया है साइड सीम से। अब हमने लाइनिंग में भी इस तरीके से प्लीट्स बनानी है और स्टिच कर लेंगे। और अब हमने बैक लाइनिंग और फ्रंट लाइनिंग को दोनों को मिला के रखेंगे इस तरीके से और बॉडी से मैच करेंगे। और उसके बाद हमने सीम अलाउंस का निशान लगा के इसको नीचे तक जॉइन कर देंगे और इसको कट कर देंगे। उसके बाद अब हमने फ्रंट लाइनिंग को बैक लाइनिंग के साथ में अटैच करना है इस तरीके से और पिन से सिक्योर कर देंगे और 1.5 इंच के मार्जिन पे हमने दोनों साइड पे सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए हमने लाइनिंग को स्टिच कर लिया है साइड सीम से, फ्रंट और बैक को। और जो हमने फिल के लिए फैब्रिक कट करा था उसको हम पहले आधा नीचे से फोल्ड करेंगे इस तरीके से। और फोल्ड करने के बाद हमने इसमें गैदर्स बनाने हैं या आप प्लीट्स बना सकते हैं। तो मैं प्लीट्स बना रही हूँ इस तरीके से आधा इंच की, और आधा इंच के गैप पे हमने रखना है। और जो प्लीट्स होनी चाहिए वो इक्वल टू हमारा जो लाइनिंग का घेरा था उसकी इक्वल होनी चाहिए। सो इस तरीके से हमने प्लीट्स बना लेनी है पूरे फैब्रिक में। सो देखिए हमने प्लीट्स बना ली है और जो प्लीट्स हैं वो बिल्कुल इक्वल टू हमारा जो लाइनिंग का घेरा था उसके इक्वल होनी चाहिए, क्योंकि हमने इसके साथ में इसे अटैच करना है। उसके बाद हम इसे स्टिच कर लेंगे। सो ये देखिए हमने प्लीट्स स्टिच कर ली है। सो अब हमने प्लीट्स को लाइनिंग के घेरे के साथ में पिन से सिक्योर कर लेंगे इस तरीके से और हमने इस पर आधा इंच पे सिलाई लगा लेनी है। सो ये देखिए हमने प्लीट्स को अटैच कर लिया है लाइनिंग के साथ में। सो अब हमने बॉडीज़ को और लाइनिंग को और जो मेन फैब्रिक था तीनों को मिला के इस तरीके से रखेंगे और पिन से सिक्योर कर लेंगे वेस्ट पे इस तरीके से और आधा इंच पे सिलाई लगा लेंगे।
सो ये देखिए बॉडीज़ के साथ में हमने स्कर्ट पार्ट को अटैच कर लिया है और हमारी ड्रेस रेडी हो गई है। सो I hope मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe to my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, thank you.